मद्यप्रदेश में पहली बार अब केले के रेशे से बने सैनेटरी पैट मिलेंगे जी हाँ मद्यप्रदेश के बरानपुर में केले के रेशे से सैनेटरी पैट तैयार किये जा रहे हैं आपको बता ते बुरानव्टूर में इस साम को साम को 2 हायता समू की मैलाईं कर रही हैं जिसमें से 10 महिलाओं को केरल में सैनेट्री पैट्स बनाने और उनकी मॉनिटरिंग का प्रशिक्षिण दिया गया है साथ ही केरल की प्रशिक्षित महिलाओं ने बरांतो राकर महिला स्वास खायता, समु की महिलाओं को सैनेटरी पैट बनाने का प्रशिक्षिण गिया मैं रतना राजश मेडे, मैं रहती हूँ, मेरे समु का नाम है रमावाई महिलाजु के सेट जायता समु और मैं केरल गई थी, बनाना खायवर रियूजबल पैट कैसे बनते है उनको देखने के लिए और कैसी इस्तमाल होता है, इसमें कोई केमेकल्द नहीं होता, यह हम देख प्लास्टिक था, उसे हमें इसे अंधरोनी सुजन आती थी, हीचिंग होदा था और जो जो जोने के जोने का भी बोत यह था चांस था, जैसे हम रियूजबल पैट इस्तमाल करने लगे तब से इस सब कुछ नहीं होता है, और हमें बर कंपड़ेवल मैं से सुदार, इस से जिला परियोजना प्रबंधक राज्य ग्रामिन आजिविका मिसन से, यह जो केले के रेशे से पैट बनाने वाला जो कॉंसेप है, तो हमारे तकालिम सी एम साब केरल गए थे, अमरिता नंदमाई मत में, फिर वहां पे उन्हों ने अम्मा जे से कहा कि हमारे राज्य में भी वहां पे क्युकि केले के रेशे के पैट बन रहे हैं, तो वहां वीदेशों में भी सप्लाई हो रहा है, तो उन्हों ने देखा कि हमारे जिला बुरहनपूर में केले के बहुत पैदावार होती, करीबन 17,000 hectare में, तो उन्हों ने वहां से MOU कराया, पिर हमारे मिसन के डिर सब्सक्राइब काम करना शुरू किया, और विगत कुछ वर्षों से केले पर आधारित, छोटे बड़े उद्यों क्या हो सकते हैं, उस पर देश में दुनिया में जो कुछ हो रहा है, जो रिसर्चेज हैं, जन चीजों की मार्केट हैं, उस पर काफी बड़ी एक्साइज की गई और अभी इस सिल्सला शुरू होने के साथ ही एक हमरे बुरानपुर की अचीवमेंट यह है, कि रियूसेबल केले के फाइबर के पैड्स बुरानपुर में बनने ही शुरू हो गई, और यह रियूसेबल पैड्स यह अब तक केलल में मिलते थे,